प्यारे विद्यार्थियों, आज हम कक्षा सातवीं अध्याय उन्नीस आश्रम का अनुमानित व्यय का हिंदी कार्यपुस्तिका का कार्य करेंगे। आशा है आपको ये वीडियो पसंद आएगा। प्यारे विद्यार्थियों, मेरे चैनल Navjal Education Silarpur को सब्सक्राइब करें ताकि हमें मोटिवेशन मिल सके, आपके लिए हम और अच्छे वीडियो बनाकर ला सकें। आश्रम का अनुमानित व्यय पाठ साहित्य की विधा लेखा जोखा के अंतर्गत आता है। इसके लेखक का नाम मोहनदास करमचंद गांधी है। इस पाठ से हमें क्या सीख मिलती है? इससे हमें ये सीख मिलती है, किसी कार्य के करने से पहले उसकी रूपरेखा बहुत सोच समझ कर बना लेनी चाहिए ताकि उसमें आगे समस्या न आए। ये कुछ औजार दिए गए हैं। ये औजार जिन जिन लोगों के हैं, टेबल में हमें लिखना है। अब देखिए, राजमिस्त्री जो चिनाई का काम करता है, उस मिस्त्री के क्या क्या औजार है। हथौड़ा है, साउल है, लेवल टेस्टर है, छेनी है, करनी है, बरस है। किसान के कौन कौन से औजार हैं? किसान के औजारों में कुदाल, खुरपी, संडासी, बेलचा आदि किसान के औजार हैं। बढ़ई मिस्त्री के कौन कौन से औजार हैं? बर्मा, आरी, रंदा, बसुल्ला, बेगनी, रुखानी। बिजली के मिस्त्री के कौन कौन से औजार हैं? पिलास, पेचकस, टेस्टर। टेलर मास्टर के कौन कौन से औजार हैं? सुई और सूजा। तुम और किन किन औजारों के नाम जानते हो, उन औजारों के बारे में हमें लिखना है। धौकनी, धौकनी का प्रयोग लोहार करता है। डाई का प्रयोग सुनार करता है। लोहे के कटर का प्रयोग लोहे का मिस्त्री करता है। बर्फ़ के कुदाल का प्रयोग बर्फ़ की फैक्ट्री वाला करता है। पेंट ब्रश का उपयोग पेंट करने वाला करता है। तुम्हारे घर में कौन कौन से सदस्य हैं और वो क्या क्या काम करते हैं, उनकी एक सूची बनानी है। सदस्य का नाम, माँ रोटी बनाने का काम करती है, पिता खेत का कार्य करता है, भाई दूध निकालने का काम करता है, बहन झाड़ू निकालने का काम करती है।
तुम्हारे घर में कौन कौन सी चीज़ें हैं, इनका उपयोग कौन कौन करता है? कार का उपयोग पिताजी करता है, ट्रैक्टर का उपयोग भाई करता है, दराती का प्रयोग माँ करती है, सिलाई की मशीन का प्रयोग बहन करती है, साइकिल का प्रयोग चाचा करता है। तुम किन किन कामों में अपने से बड़े लोगों और छोटे लोगों का हाथ बटाते हो? मैं अपने से बड़े लोगों, छोटे लोगों के निम्न कामों में हाथ बटवाता हूँ। पानी भरने में, खेती बाड़ी में, दूध निकालने में, छोटे लोगों को भोजन परोसने में मदद करता हूँ। तुम्हारे घर में एक दिन में किस किस तरह के खर्च होते हैं? खर्च सामान और पैसे दोनों के बारे में हो सकते हैं। खर्च के बारे में बड़ों से पूछ कर लिखो। आटा पचास रुपये का लगता है, चीनी बीस रुपये की लगती है, चाय तीस रुपये की लगती है, दालें तीस रुपये की लगती हैं, अनाज बीस रुपये का लगता है, बिजली का बिल तीस रुपये का, दही तीस रुपये का आता है, घी पचास रुपये का आता है। तुम्हारे यहाँ कौन कौन मेहमान आते हैं? हमारे घर में विभिन्न प्रकार के मेहमान आते हैं। ये किन अवसरों पर आते हैं? त्योहारों, विवाह शादियों, कुआँ पूजन, धार्मिक आयोजन आदि पर आते हैं। इनके रहने, खाने, पहनने, ओढ़ने, आने जाने और मनोरंजन के लिए क्या क्या इंतज़ाम करते हो? रहने के लिए स्थान का प्रबंध करते हैं तथा खाने के लिए भोजन की व्यवस्था करते हैं। पहनने ओढ़ने के लिए कपड़ों, बिस्तरों का प्रबंध करते हैं। आने जाने के साधनों की व्यवस्था करते हैं। मनोरंजन के लिए भी प्रबंध करते हैं। तुम किसी दोस्त के यहाँ विवाह शादी में जाते हो तो क्या क्या काम करते हो? मैं अपने दोस्त के यहाँ शादी विवाह में जाता हूँ तो उनके सभी कामों को करता हूँ। खाना खिलाने, साधनों की व्यवस्था करने, लोगों को भोजन करवाने का काम करता हूँ। तुम्हारे पास सौ रुपये हैं तो तुम उन्हें किन किन चीज़ों पर खर्च करोगे? अगर मेरे पास सौ रुपये हैं तो मैं विभिन्न चीज़ों को लेने में खर्च करूँगा। आइसक्रीम चालीस रुपये की ले लूँगा, समोसा बीस रुपये का ले लूँगा, पेय पदार्थ चालीस रुपये का ले लूँगा। इस तरह सौ रुपये खर्च हो जाएँगे।
काली गाय कहाँ गई? तो काली गाय में यहाँ काली विशेषण है, उसकी कमीज पुरानी है तो पुरानी विशेषण है। स्कूल में पाँच शिक्षक है, पाँच विशेषण है। थोड़ा दूध लाओ में थोड़ा विशेषण है। कितने रुपए चाहिए तो कितने विशेषण है। वह आदमी इधर क्यों आ रहा है? तो यहाँ वह विशेषण है। वैसे ये वह सर्वनाम है, लेकिन संज्ञा से पहले, आदमी से पहले आ रहा है तो इसलिए ये सार्वनामिक विशेषण का कार्य कर रहा है, इसलिए ये विशेषण है। ऊपर लिखे वाक्यों में से विशेषण चुनकर लिखो। काली, पुरानी, पांच, थोड़ा, कितने, वह।